हेलो एवरीवन, कैसे हो आप सब। आज मैं आपके साथ देखिए इस ब्यूटीफुल design की वीडियो शेयर करने वाली हूँ। और ये design, ये पैटर्न देखिए कितना सुंदर, कितना प्यारा लग रहा है ना, बहुत ही प्यारा। देखिए इस तरह से ये design बनकर आया है और बनाने में ये इतना आसान है ना, देखने में जैसे लग रहा है ना थोड़ा सा टफ होगा, मुश्किल होगा, बिल्कुल भी नहीं है, बहुत ही आसान design है ये। और इसे बनाने के लिए जो हमें फंदे चाहिए, देखिए वो फंदे हमने 16 के मल्टीपल से, 16 के मल्टीपल से फंदे लेने हैं हमने। 16 फंदे, 16 फंदे, 16 फंदे ऐसे काउंट करते हुए जाना है। लास्ट में आपके 7 फंदे तो ये वाली design को इक्वल करने के लिए कि दोनों तरफ से इक्वल design आए उसके लिए, और दोनों तरफ से एक एक फंदा एस स्टिच का, ठीक है। हमने 16-16 के मल्टीपल से डालने हैं, 7 फंदे design को इक्वल करने के लिए और 2 फंदे दोनों तरफ से एक एक फंदा एस स्टिच का, तो टोटल 9 फंदे हमने एक्स्ट्रा डाल लेने हैं। तो ये design अच्छे से आपका सेट हो जाएगा। तो चलिए जल्दी से शुरू करते हैं इसे बनाना। इसे बनाने के लिए सिलाई में यहाँ पर मैंने फंदे ले लिए हैं। फंदे लेने के बाद design की फर्स्ट रो जो सीधी तरफ से आएगी, देखिए कैसे करेंगे। इस फर्स्ट फंदे को उतारिए, धागा अपनी तरफ कर लेंगे, 2 फंदे हम उल्टे बनाएँगे, ये और ये दो। दो फंदे उल्टे बनाने के बाद अब धागा दूसरी तरफ करेंगे। अब ये 1 2 3 फंदे हैं ना, तीसरे फंदे में हमने आगे से इस तरह से सिलाई डालनी है और इन 2 फंदों के ऊपर से इस फंदे को ऐसे गिरा देंगे इस तरह से। ये हमारा एक फंदा कम हो गया ना। अब यहाँ पर एक फंदा पहले सीधा बनाएँगे, फिर धागा अपनी तरफ कर लेंगे। अब इस फंदे को भी सीधा बनाएँगे। जो एक फंदा हमारा कम हुआ था वो जाली से हमने यहाँ पर अपना बढ़ा लिया है। अब धागा अपनी तरफ करेंगे, 2 फंदे ये उल्टे, एक और ये दो। दो फंदे उल्टे बनाने के बाद अब फिर से हमने यहाँ पर जाली डालनी है, तो धागा अपनी तरफ करते हुए इस फंदे को हमने सीधा बना लेना है इस तरह से। धागा फिर से अपनी तरफ करेंगे, यहाँ पर जाली डालेंगे और ये 1 2 3, इन तीनों फंदों में पीछे से ऐसे सिलाई डालेंगे और 3 का 1 कर देंगे। ये जाली भी डाल दी हमने, 3 का 1 कर दिया। उसके बाद 5 फंदे सीधे, 1 2 तीन, चार और ये पाँच। अब देखिए, फ़र्स्ट रो में हमने क्या करना है? दो फंदे पहले उल्टे बनाने हैं, फिर तीन फंदों में तीसरे फंदे को दो फंदे के ऊपर गिराएँगे, एक फंदा सीधा, जाली, एक फंदा सीधा, फिर दो फंदे उल्टे बनाएँगे, फिर जाली डालेंगे, एक फंदा सीधा, फिर से जाली डालेंगे, तीन का एक करेंगे, फिर उसके बाद पाँच फंदे सीधे। इसी डिज़ाइन को पूरी सिलाई में आपने बार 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 रिपीट करते जाना है। देखिए, धागा अपनी तरफ़ करते हुए लास्ट में ये पहले सात फंदों वाली केवल बनाएँगे तो उसके लिए दो फंदे उल्टे, ठीक है? उल्टे फंदे बनाने के बाद धागा दूसरी तरफ़ करेंगे, एक, दो, तीन। इस तीसरे फंदे में ऐसे सिलाई डालेंगे, ऊपर से गिरा देंगे। फिर उसके बाद एक फंदा तो पहले हम सीधा बना लेंगे, फिर धागा अपनी तरफ़ करते हुए यहाँ पर जाली डालेंगे, ये फंदा भी सीधा, ठीक है? फिर धागा अपनी तरफ़, दो फंदे उल्टे और ये लास्ट का एक फंदा सीधा। इस तरह से आपने डिज़ाइन की फ़र्स्ट रो जैसे मैंने आपको बताया है, इसी डिज़ाइन को पूरी सिलाई में आपने बार बार रिपीट करते जाना है। अब सेकंड रो है उल्टी तरफ़ से। फ़र्स्ट फंदे को उतारिए, धागा दूसरी तरफ़ कर लेंगे, दो फंदे हम पहले सीधे बना लेंगे, फिर धागा अपनी तरफ़ करेंगे, ये एक, ये दो, ये तीन फंदे उल्टे, फिर धागा दूसरी तरफ़, दो फंदे सीधे, एक, दो, फिर धागा अपनी तरफ़, ये एक, दो, तीन, चार, पाँच, छ, सात, आठ, नौ फंदे उल्टे। अब सेकंड रो में आपने पूरी सिलाई में ऐसे ही इन्हीं फंदों को रिपीट करना है। उल्टी तरफ़ से जितनी भी सिलाइयाँ डलेंगी ना, वो सारी सेम टू सेम ऐसे ही डलेगी जैसे हम सेकंड रो बनाएँगे। दो फंदे सीधे, तीन फंदे उल्टे, दो फंदे सीधे, फिर नौ फंदे उल्टे। सेम ऐसे ही पूरी रो में जितने भी फंदे हैं ऐसे ही बनाते जाइएगा। लास्ट के सात फंदों में भी देखिए, दो फंदे पहले सीधे बना लेंगे, फिर धागा अपनी तरफ़ करते हुए तीन फंदे उल्टे, फिर धागा दूसरी तरफ़ दो फंदे सीधे, अब धागा अपनी तरफ़ एक फंदा उल्टा। सेम इसी तरह से हमने पूरी सेकंड रो बनाकर कंप्लीट कर लेनी है। अब रो थर्ड सीधी तरफ़ से फ़र्स्ट फंदे को उतारेंगे, धागा अपनी तरफ़ करेंगे, दो फंदे उल्टे बनाएँगे, फिर धागा दूसरी तरफ़, ये तीन फंदे सीधे, एक, दो, तीन। फिर धागा अपनी तरफ, दो फंदे उल्टे, धागा दूसरी तरफ। अब ये जाली से बड़ा हुआ फंदा है जिसे हम सीधा बना लेंगे। धागा अपनी तरफ करेंगे, यहाँ पर जाली डालेंगे, ये एक फंदा सीधा, धागा अपनी तरफ करेंगे। अब ये एक, दो और ये तीन, इन तीन फंदों में सिलाई डालेंगे। पीछे से जाली जरूर डालनी है आपने और तीन का एक कर देना है। तीन का एक करने के बाद अब ये एक, दो, तीन, चार फंदे सीधे। अब पूरी सिलाई में आपने इसी डिजाइन को बार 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 रिपीट करते जाना है। देखिए दो फंदे उल्टे, तीन फंदे सीधे, दो फंदे उल्टे, ये सात फंदों की केबल तो इस तरह से बनेगी। और यहाँ पर एक फंदा सीधा जाली डालेंगे, एक फंदा सीधा बनाएंगे, जाली डालेंगे, तीन का एक करेंगे, चार फंदे सीधे। इसी डिजाइन को बार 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 रिपीट करते जाइएगा। लास्ट में धागा अपनी तरफ करते हुए दो फंदे उल्टे बनाएंगे, धागा दूसरी तरफ, तीन फंदे सीधे, धागा अपनी तरफ, दो फंदे उल्टे, धागा दूसरी तरफ, एक फंदा सीधा। देखिए कैसे ऐसे करते हुए हमने डिजाइन की तीसरी सिलाई बना ली। अब चौथी सिलाई में देखिए जैसे फंदे दिखाई दे रहे हैं सेम टू सेम वैसे ही बनाते जाइएगा। अब सीधी तरफ से डिजाइन की पांचवी रो है। फर्स्ट फंदे को उतारना है, धागा अपनी तरफ कर लेना है, दो फंदे उल्टे बनाएंगे, धागा दूसरी तरफ करेंगे। अब ये चार सिलाइयों का ही डिजाइन है, इन्हीं चार सिलाइयों को आपने रिपीट करना है इस डिजाइन में। ये तीन फंदे हैं, तीसरे फंदे में आगे से सिलाई डालेंगे, इन दोनों फंदों के ऊपर से गिरा देंगे। फिर ये एक फंदा हम सीधा बना लेंगे, धागा अपनी तरफ करेंगे, यहाँ पर जाली डालेंगे, ये एक फंदा सीधा। फिर धागा अपनी तरफ करते हुए ये दो फंदे उल्टे, ठीक है। अब धागा दूसरी तरफ करेंगे। अब ये जाली के दो फंदे बढ़ गए ना हमारे, ये एक, ये दो, दोनों फंदों को सीधा बना लेंगे, धागा अपनी तरफ करेंगे। अब यहाँ पर एक फंदा सीधा, ये जाली भी डल गई, एक फंदा सीधा हो गया, धागा अपनी तरफ, यहाँ पर जाली डालेंगे, एक, दो, तीन, इन तीनों फंदों में पीछे से सिलाई डालेंगे, तीन का एक कर देंगे। तीन का एक करने के बाद एक, दो, तीन फंदे सीधे। अब पूरी सिलाई में आपने इन्हीं फंदों को बार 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 रिपीट करते जाना है। दो फंदे उल्टे बनाएंगे, फिर ये केबल वाला design बनाएंगे, दो फंदे उल्टे, दो फंदे सीधे, जाली डालेंगे, एक फंदा सीधा, जाली डाली, तीन का एक किया, तीन फंदे सीधे। अब धागा अपनी तरफ करते हुए लास्ट में ये फिर से हमने अपना ये वाला design बनाना है, दो फंदे उल्टे, इस तीसरे फंदे में आगे से सिलाई डालते हुए गिरा देंगे ऊपर से, एक फंदा हम सीधा बनाएँगे, धागा अपनी तरफ़ करेंगे, जाली डालते हुए एक फंदा सीधा, फिर धागा अपनी तरफ़, दो फंदे उल्टे, एक फंदा सीधा। इस तरह से आपने डिज़ाइन की पांचवी सिलाई पूरी बनाकर कंप्लीट कर लेनी है। अब छठी सिलाई बनानी है उल्टी तरफ़ से, वो सेम टू सेम वैसे ही बनेगी क्योंकि इस डिज़ाइन में ना तो फंदे बढ़ते हैं ना कम होते हैं। सेम टू सेम उसी तरह से आपने पूरी रो बनाकर कंप्लीट कर लेनी है। सीधी तरफ़ से डिज़ाइन की सातवीं सिलाई है। फ़र्स्ट फंदे को उतारेंगे, धागा अपनी तरफ़ करेंगे, दो फंदे हम उल्टे बना लेंगे, एक और ये दो। फिर धागा दूसरी तरफ़ करेंगे, तीन फंदे ये सीधे बनेंगे, एक, दो, तीन। फिर धागा अपनी तरफ़ करेंगे, दो फंदे हम उल्टे बना लेंगे। धागा दूसरी तरफ़, अब ये एक, दो, तीन फंदे सीधे, ठीक है, इस तरह से। अब धागा अपनी तरफ़ कर लेंगे, इस एक फंदे को हम सीधा बनाएँगे और यहाँ पर जाली डाल लेंगे। फिर से धागा अपनी तरफ़ जाली डालनी है, ये एक, ये दो, ये तीन फंदे हैं हमारे, पीछे से सिलाई डालनी है ऐसे, तीन का एक कर देना है इस तरह से। जाली भी डल गई, तीन का एक भी हो गया, उसके बाद दो फंदे सीधे। अब धागा अपनी तरफ़ करेंगे, दो फंदे उल्टे, फिर से तीन फंदे सीधे, धागा अपनी तरफ़ दो फंदे उल्टे और एक फंदा सीधा। तो देख लीजिए हमने ये सातवीं सिलाई में क्या किया है, दो फंदे उल्टे बनाए, तीन फंदे सीधे, दो फंदे उल्टे। फिर उसके बाद ये वाला डिजाइन जो बन रहा है पत्ती वाला हमारा, उसमें क्या करना है, तीन फंदे सीधे बनाने हैं, जाली डालनी है, एक फंदा सीधा, जाली, तीन का एक, दो फंदे सीधे। इसी डिजाइन को बार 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 पूरी सिलाई में आपने रिपीट कर लेना है और उल्टी तरफ से डिजाइन की आठवीं सिलाई आपने सेम वैसे ही बनाते जाना है। डिज़ाइन की नौवीं सिलाई सीधी तरफ से फर्स्ट फंदे को उतारना है, धागा अपनी तरफ करना है, दो फंदे उल्टे बना लेने हैं। फिर धागा दूसरी तरफ करेंगे, इस फंदे को उठाएँगे, तीसरे फंदे को इन दोनों के ऊपर से गिरा देंगे। फिर ये एक फंदा पहले हम सीधा बना लेंगे, धागा अपनी तरफ यहाँ पर जाली डालते हुए एक फंदा सीधा इस तरह से। फिर धागा अपनी तरफ करेंगे, दो फंदे हम उल्टे बना लेंगे, धागा दूसरी तरफ करेंगे। अब ये चार फंदे सीधे, एक, दो, तीन और ये चार। फिर धागा अपनी तरफ करेंगे, धागा अपनी तरफ करते हुए इस फंदे को सीधा बना लेंगे। ये सेंटर वाले फंदे के दोनों तरफ हमने जाली डालनी है हर बार। अब यहाँ पर जाली से फंदे बढ़ रहे हैं, इधर वाले फंदे हमारे ये कम होते जाएँगे। तो धागा अपनी तरफ करेंगे, जाली डालते हुए ये तीन का एक कर देंगे, पीछे से सिलाई डालते हुए इस तरह से, ठीक है। तीन का एक करने के बाद ये एक फंदा सीधा।
फिर धागा अपनी तरफ दो फंदे उल्टे, धागा दूसरी तरफ करेंगे, फिर से इस तीसरे फंदे में सिलाई डालेंगे, ऊपर से ऐसे धागा गिराते हुए इस तरह से कर लेंगे। फिर ये एक फंदा सीधा, धागा अपनी तरफ या जाली, एक फंदा सीधा, फिर दो फंदे उल्टे, फिर एक फंदा सीधा। अब यहाँ पर हमने क्या किया, दो फंदे उल्टे बनाए, फिर से ये तीसरे फंदे को ऊपर से गिराया, एक फंदा सीधा, जाली, एक फंदा सीधा, दो फंदे उल्टे। उसके बाद ये चार फंदे सीधे बनाए, जाली डाली, एक फंदा सीधा, जाली, तीन का एक किया, एक फंदा सीधा। इसी डिजाइन को पूरी सिलाई में आपने बार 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 रिपीट करते जाना है और उल्टी तरफ से हमने सेम वैसे ही रो कंप्लीट कर लेनी है। अब सीधी तरफ से डिजाइन की लास्ट रो है हमारी। इस फर्स्ट फंदे को उतार देंगे, धागा अपनी तरफ करेंगे, दो फंदे हम उल्टे बना लेंगे, तीन फंदे सीधे, एक, दो, तीन, फिर धागा अपनी तरफ दो फंदे उल्टे, ठीक है। फिर धागा दूसरी तरफ करेंगे। अब ये पांच फंदे सीधे बना लेंगे, एक, दो, तीन, चार और ये पांच। पांच फंदे सीधे बनाने के बाद अब धागा अपनी तरफ करेंगे, यहाँ पर जाली डालेंगे, ये एक फंदा सीधा, धागा अपनी तरफ फिर से यहाँ पर जाली डालनी है और तीन फंदों का एक कर देना है इस तरह से। अब इसी डिजाइन को आपने बार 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 पूरी सिलाई में रिपीट करते जाना है। दो फंदे उल्टे, तीन फंदे सीधे, दो फंदे उल्टे, फिर पांच फंदे सीधे, जाली, एक फंदा सीधा, जाली, फिर तीन का एक कर देंगे। लास्ट में ये दो फंदे उल्टे, तीन फंदे सीधे, फिर से दो फंदे उल्टे और एक फंदा सीधा। अब उल्टी तरफ से सेम वैसे ही जैसे रो बनाते आ रहे हैं वैसे ही बनानी है। तो इसी डिजाइन को आपने फिर से फर्स्ट रो से यहाँ से स्टार्ट कर देना है। पहले तो ये वाला सात फंदों वाला डिजाइन तो सेम ऐसे ही चलेगा, जैसे मैंने आपको बताया है चार चार सिलाइयों का ये डिजाइन है, बिल्कुल ऐसे ही डलता जाएगा। फिर उसके बाद यहाँ पर दो फंदे उल्टे बनाने के बाद जाली डालनी है, एक फंदा सीधा, फिर यहाँ पर जाली डालेंगे, ये तीन का एक करेंगे, फिर पांच फंदे सीधे। उसी डिजाइन को आपने फर्स्ट रो से दोहराना है। अगर कुछ भी समझ ना आए तो वीडियो को फर्स्ट रो से दोबारा से देखना स्टार्ट कर दीजिए। आगे आगे आप बनाते जाएंगे तो इस तरह से ये ब्यूटीफुल डिजाइन आपका बनकर रेडी हो जाएगा। बहुत ही सुंदर, बहुत ही प्यारा, लाजवाब डिजाइन बनकर रेडी हुआ है। तो अगर आज की वीडियो आपको मेरी पसंद आई हो, मेरा बताने का तरीका थोड़ा भी अच्छा लगा हो तो प्लीज़ चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक और शेयर करना बिल्कुल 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 मत भूलिएगा। मैं फिर मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में। Bye bye, have a nice day.